पाकिस्तान ने भारत को दी न्यूकलियर बॉम से उडाने की धमकी पाकिस्तान ने किया भारत पर परमानु हमला तो भारत की कौन सी मिसाइल बचाएगी पूरे भारतवाशियों को रूस ने जीता भारत का दिल पुतिन ने किया मौधी को कॉल तो दोस्तो आईए जानते हैं सारी खबरों को विस्तार से दोस्तो जिस तरीके से भारतिय सेना ने चीनी सेना को दोड़ा दोड़ा कर पी जा है उसको देखकर जितनी बॉकला हट चीन में है उतनी ही पाकिस्तान में भी है दरसल भारत को चीन के साथ उलजाद देखकर पाकिस्तान P.O.K. में बड़ी कारवाई करने जा रहा था और इसके लिए पाकिस्तान ने इस्लामिक संगठन वाले ओ आईशी के अध्यक्ष को भी बुला लिया था वहीं जब P.O.K. को लेकर भारत के ओर से पलेटवार किया गया तो पाकिस्तान पूरी तरीके से तिलमिला उठा और भारत पर परमानू हमले की धमकी देने लगा यहां तक कह दिया कि भारत सायद भूल रहा है कि पाकिस्तान परमानू हत्यारों से लेस देस है अगर एक भी परमानू हत्यार भारत में गिराया गया तो भारत की सात नसले अपंग हो जाएगी लेकिन पाकिस्तान एक बार फिर से भूल गया कि इन दोनों मुलकों की लडाई में हमेशा ही भारत इनका बाप रहा है चाहे 1971 का युद्ध हो या फिर 1999 का कारगिल युद्ध हर मोके पर भारतिय सेना की हत्यारों ने पाकिस्तान की जबरदर्स्त तबाही की है दरअसल पाकिस्तान के मंत्री शाजिया ने भारत को बड़ी धमकी दी है इसके पहले तक तो पाकिस्तान के पूर्वे परदानमंत्री इमरान खान खुद ही भारत पर पर्मानु हमले की धमकी दे देते थे लेकिन इस बार मोजुदा परदानमंत्री शहबाज शरीप ने अपनी मंत्री शाधिया से भारत पर परमानु हमला करने की धमकी दिलाई है युनाइटेड नैसन में भारत ने एक मीटिंग आयो जित की थी पाकिस्तान भी बिना बुलाय पहुंच गया पाकिस्तान की ओर से युनाइटेड नैसन की मीटिंग अटेंड करने पहुंचे फोरेंड मिनिस्टर विलावल भुटो ने कस्मीर के मुद्दे को राग अलापना शुरू कर गया जिसके बाद जैशंकर ने पाकिस्तान को इस तरीके से धोया की पाकिस्तान की मंतरी शाधिया को सामनाना पड़ा उनकी तिलमिलाहट इतनी बढ़ गई थी कि उन्होंने भारत की विदेश मंतरी जैशंकर को अंधा तक कह दिया दरसल पाकिस्तान की मंत्री ने जो कुछ भी कहा उसका एक-एक सब्द आपको सुनना चाहिए आपको बता दे कि साधिया की और से कहा गया कि मोधी सरकार की दिसा में विदेश मंत्री इतना अंधा हो जाएगा कि वे नहीं सोचेंगे कि पाकिस्तान एक न्यूक्लियर देश है और अगर भारत का विदेश मंत्री पाकिस्तान न्यूक्लियर वाले देश के लिए उल जलूल बक्षकता है तो ये उसके लिए ठीक नहीं है तो भला भारत क्यों पाकिस्तान की न्यूक्लियर वाली धमकी की दरब ध्यान दे क्योंकि भारत पहले भी इनके न्यूक्लियर हमलों का इलाज कर चुका है दरसल भारत ने एक ऐसी मिसाइल पहले से ही अपने जखीरे में शामिल कर ली है जो किसी भी परमाणू हमले को हबा में ही नस्तो नाबूत करने की ताकत रखती है इस missile की काबिलियत ही आ है कि भारत के atmosphere में आने से पहले ही nuclear हमले को disfused कर देता है और इस missile का नाम है प्रद्योमन missile तो आईए बताते हैं कि कैसे प्रध्युमन मिसाइल किसी दागे गए परमानू बम के खिलाब काम करती है। चारण परमानू बम का डिस्फ्यूजड पार्टिकल भी भारत की धर्ती पर कोई कहर नहीं बरपा पाएंगे। अगर एक भी परमानू बम से हमला किया तो पाकिस्तान का बच्चना बेहद मुस्किल हो जाएगा। भारत के DRDO के द्वारा इस मिसाइल को बनाने के पीछे का मक्षद भारत को किसी भी परमानू हमले से सुरक्षित करना था। जिससे वे सफल भी रहा है। अब इस मिसाइल के सफल परिक्षन के बाद इसको भारत के जंगी बेडे में सामिल कर लिया जाएगा। भारतिये डिफेंस सिस्टम में उप्योग की जा रही प्रत्वी मिसाइल को इस मिसाइल से रिप्लेस कर दिया जाएगा। प्रत्वी मिसाइल का काफी लंबे समय से उप्योग किया जा रहा है। प्रत्वी मिसाइल को भारतिये सेना ने 1994 में सामिल किया था। और इसी मिसाइल की जगहा पर भारत्य सेना में प्रद्यूमन मिसाइल सामिल होने वाली है। अगर इस मिसाइल के फीचर्स की बात करें तो यह मिसाइल 3000 किलुमीटर तक मारक समता से लेज है। तो वहीं 80 किलुमीटर इसका फ्लाइट एल्टिटूड है। इस मिसाइल की स्पीड 8 मेक है। वहीं अगर इसके गाइडेंस सिस्टम की बात करें तो इसमें मिड कोर्स इनर्टियल नेविगेशन सिस्टम का उप्योग किया गया है। दोस्तो यह तो थी इस वीडियो की पहली खबर, अब आईए आपको दूसरी खबर के बारे में बताते हैं। यह खबर रूस से आई है। दोस्तो भारत से 9 दिन पहले तुवांग में चीन की सरारत होती है। और अब पुतिन ने पिया मोदी को फोन लगा दिया है। बड़ी वजए अमेरिका था। प्राइस केप लगा है, उसके बाद से ही इस बात को लेकर चिंता जाहिर की जा रही है कि अब भारत पर इस प्राइस केप का क्या असर पड़ेगा। लेकिन अब जो खबर आई है उसके मुताबिक रूस तो इन पर्षिमी और यूरोपिय देशों के द्वारा लगाए गए। इतना ही नहीं भारत को जिस सिप के द्वारा क्रूड ओयल ट्रांसपोर्ट किया जा रहा है, उनका इंस्योरेंश भी पर्षिमी देशों की कमपनिया ही कर रही है, वहीं रूस पर जबसे ओयल प्राइस केप लगाए गए, तब से रूस अपना पूरा ध्यान ACI देशों की रूस की कोशिश है कि हर दिन 5 मिलियन बेरल क्रूड ओयल का एक्षपोर्ट किया जाए जिसमें से भारत अकेले ही रूस से 1 मिलियन बेरल क्रूड ओयल की खपत हर दिन करता है मुझदा वक्त में रूस से भारत को 80% से ज़्यादा कच्चा तेल यूरल्स कूड एसपी ओ ब्लेंड और शोकोल ब्लेंड को इंपोर्ट किया है वहीं इन सभी की किमतें भी ओयल प्राइस केब के आसपास ही है इसलिए अगर भारत ओयल प्राइस केब का समर्थन करता भी है तो भारत पर कोई असर नहीं पढ़ने वाला दरसल भारत इस वक्त जो यूरल्स कूड रूस से खरीद रहा है उसकी कीमत 49 डॉलार परती बेरल पर रही है जबकि G7 देसों ने रूस पर जो परती बंद लगाए उसके तहत रूस अपने कूड ओयल को 60 डॉलर परती बेरल से ज्यादा की कीमत में नहीं बेच सकता उदर भारत को जो एसफो ब्लेंड और सोकोल ब्लेंड रूस के द्वारा बेचे जा रहे हैं उसकी कीमत 62 डॉलर परती बेरल और 19 डॉलर परती बेरल के आसपास ट्रेंड कर रही है ऐसे में भारत को प्राइस केप के तहत ही खरीदने में किसी भी तरीके की दिक्कत का सामना नहीं करना पर सकता है वहीं अगर जरूरत परती है इनकी कीमतों में थोड़ा बहुत गिराबट करके ओयल प्राइस केप के तहए 60 डॉलर परती बेरल के हिसाब से भारत को ट्रांसपोर्ट किया जा सकता है मुझुदा वक्त में भारत और चीन रूस के क्रूड ओयल के सबसे बड़े इंपोर्टर देश है रोज के क्रूड ओयल का लगभग 40% इन्हीं दोनों देशों के द्वारा इंपोर्ट किया जा रहा है तो दोस्तों इस वीडियो में इतना है लेकिन आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दे